हेलो फ्रेंड्स तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको कुर्ते की कटिंग और स्टेचिंग करना बताऊंगी तो इसके लिए मैंने ये डेड़ मीटर फैब्रिक लिया है उसको इस तरह से एक साइट से हम जितना हमें चुडाई में च निशान लगाने के बाद अब मैं यहां से स्टेट कर लूँगी अब तीरे का निशान लगाएंगे जितना भी आपका तीरा हो उसको टू से डिवाइड करके उसमें हाफ इंच और एड़ करें तो साधे शे इंच पे निशान लगाया मैंने और आरम होल का सेक्स पे और नी इंच की लूजिंग देंगे और आगे जो मिलिया मैंने वो सिलाई मार्जा रहेगा तो कुर्ती में ऐसे हाफ पॉना इंच ही एक्स्ट्रा लेते हैं सिलाई के लिए उसके बाद नीचे हीप का निशान लगाएंगे ग्यारा इंच पे और इसका इस पे भी शेम निशान लगाएंगे और पल्ले पे जो निशान लगाएंगे वो जैसे हमने उपर निशान लगाए उतना ही सेम लगाएंगे लेकिन पोना इंच उसमें और एड कर लेंगे शेप के लिए और कमर का निशान लगाएंगे हाफ इंच कम करके शाथी और हिप के निशान से हाफ इंच कम करके हमने कमर का निशान लगाया तो हलकी सी शेप आ जाएगी अब एक इंच तक पीछे की तरफ इस तरह आरम होल की हम कटाई कर लेंगे और अभी एक इंच शोल्डर किराएंगे उपर से और इसको भी इस तरह से राउंड कर लेंगे हमने ये निशान लगाया है ये एक इंच पे लगाया है उपर की तरफ का तीरे का तो अभी पॉकिट लगाएंगे इसमें तो हीप से एक इंच उपर की तरफ निशान लगाएंगे और एक इंच के बाद पांच इंच की तरफ और निशान लगाएंगे और फिर इसकी कटिंग कर लेंगे तो इस तरह से मैंने स्की कटिंग कर लिए यह गुर्ता भी 9 से 10 साल के बच्चे के लिए बन रहा है अभी जो कपड़ा बच्चा था उसको भी इस तरह से हमने फॉल्ड कर लिए है उसके बाद हमने आगे वाले पल्ले को इसके उपर रख लिया है अभी हम बैक पला कट करेंगे तो उसके लिए जो निशान ये था हमारा पहले आरम होल का कि उसको इस तरह सीधा कर लेंगे क्यूंकि हमने आगे वाले पल्ले को आगे की जो हम कटाई देते हैं वो दे दिये अब टू इंच आपर की तरफ उठा लेंगे इसको तो यह सवा दो इंच पर मैंने नेक की चुडाइक कर निशान लगा दिये तो इस तरह से हम अपने निशान सीधे कर लेंगे और साड़े शे इंच नाप के यहां पर भी तीरा ले लेंगे और अब इन निशानों को इस तरह सीध्या मिला लेंगे अब यह बैक वाले पल्ले की गुलाई आ जाएगी तो हमने अगले बाले पल्ले को आगे वाले पल्ले को पहले ही शंटाई दे दी अब हम कटिंग करेंगे ऊपर से यह जो हमने अभी शेप दी उस शेप से कट करेंगे इसको बैक वाले पल्ले को तो यह यहां से कट होगा इस तरह से बाकी कटिंग हमारी सेम रहीगी सिर्फ हम बैग वाले पल्ले को टू इंच उपर उठा लेंगे पीछे वाले पल्ले से यहां भी हम हाफ इंच तक उपर की तरफ इस तरह राउंड कर देंगे ताकि सिलाई करते टाइम हमारी कॉर्णर ना निकलें इस तरह से भी यहां पर कट लगा लेंगे जो हमने पॉकिट के लिए निशान लगाए थे आप चाहिए तो पॉकिट दोनों साइड भी लगा सकते हो लेकिन मैंने एक साइड ही लगाई है अब हमारा जो यह उपर का एक्स्टा कपड़ा है विस तरह आगी की तरफ आएगा क् इसलिए लिए है क्योंकि इसमें हम एक्स्टा तीरा बगहराइड नहीं करते पीछे से तो अभी यह नैक की बीट के लिए मैंने धाई इंच और जो गहराई ली है भूलिए धाई इंच अब उसको इस तरह से शेप दे देंगा पीछे वाले नैक की जो गहराई है वो मैंने इस तरह से इसमें बैन लगेगी तब ही हमने पीछे वाले नैक को इस तरह काटा है अब आठ इंच अहां निशान लगा के जो जहां हमारी बटन पट्टी लगेगी उसको इस तरह कट करके से ऐसे हलका सा क्रोस कट कर दिया हाफ इंच तक अब हमने यह बचा हुआ कपडा ल लेंगे अब हम 3-3 इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह जिसको सीधा कर लेंगे 6 हम ने चन्य शंच बहुत शोर एकि शोर अ Epic हैخ का जो निशान था उससे इस तरह से मार्ग करने के वाद इसको रॉंड शेप दे देंगे अभी लेंद्ध मेजर करेंगे एक साथ इंच और डेड़ इंच एक्स्टा फोल्डिंग के लिए यह हम हाफ स्लीप ही बना रहे हैं क्यूंकि उमारे इतना ही कपड़ा बचा था अभी कि जितना हम मौरी रखेंगे लूज इसकी साड़े चार और एक इंच और एक्स्टा तो इस तरह से हम स्लीप कट कर लेंगे फुल स्लीप की कटिंग भी सेम रहेगी हमारी सिर्फ उसमें हमारी लंद बढ़ जाएगी जब हम कटिंग करेंगे तो यह हमारी कुर्ते की स्लीप कट होगी अभी यहां से टूपीस उपर के उठाएंगे हम और यह शेप भी दे देंगे अभी हम पॉकिट कट करेंगे तो पॉकिट कट करने के लिए मैंने जो कपड़ा लिया है इसकी जो लंबाई है वो 17 इंच है यह देखिए और जो इसकी च सीधा नहीं है तो इसको सीधे से हम कट कर लेते हैं सबसे पहले इस तरह से पांच इंच तक यह देखिए पूरा पांच इंच आया है इसके आगे फिर पांच इंच में इसर्ट करेंगे और उसके आगे एक इंच और इस तरह से जो हमारा एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर लें कि इस तरह से यह हमारी पॉकिट बनेंगी यह नीचे को थैली बनेगी पॉकिट की और यहां से डेड़ इंच पर निशान लगाएंगे और इसको इस तरह क्रॉस में मिलाएंगे और कट कर लेंगे कि जब बनके रेडी होगी तब आपको अच्छे से समझाएगा अभी हम कुर्टे की स्टिचिंग कर लेते हैं तो यहां पर मैं उसकी वीडियो शूट नहीं कर पाई थी स्टिचिंग की तो मैंने दूसरे कुर्टे की की है कटिंग इसकी सेम है सब कुछ बराबर है बस मैं यहां से अलका सार क्रॉस में कट कर लिया है अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसके लिए पटियां रेडि करेंगे सबसे पहले हम तो एक पती की लेंथ 9 इंच की लिए है और बिट्थ 3 इंच लिए है यह हमारी बटन पति रहेगी और जो काज पति है जो उपर की सामने की तरफ आईगी उसमें मैंने इस थरह से बगरम डाला है तो यह अलग लग पटियां कट किया है मैंने 22 इंच की दोनों और एक के ऊपर मैंने यह टैन इंच की बगरम काटके इस तरह से चिपका लिए है तो सबसे पहले हम हमारी जो लेफ्ट साइड पट्टी आएगी उसको इस तरह हम उल्टी साइड से लगाएंगे तो यह उल्टी साइड हमारा राइट साइड आएगा को कुर्टे का राइट साइड है तो यह कुर्टे की राइट साइड से लगाएंगे हम उल्टी साइड से तो इस तरह कुर्टे को उल्टा करके रखा है पट्टी को उसके स्टिच कर लेंगे उसके बाद इसको इस तरह हाथ से इच्छ से प्रेस करेंगे ताकि इजी लिए टर्न हो जाए इस तरह से अब हम राइट साइड कुट्टे को टर्न करेंगे और पट्टे को इस तरह हाफ इंच आगे से अंदर के तरफ मोडेंगे और बाहर के तरफ निकाल तरह से हम स्टेज करतें जे सिलाइब बिल्कुल किनारी किनारी पर ही लगाएंगे हम नीचे बाली सिलाइए चोपर फी दर verste करेंगे जहां तक हमने कट लगाया था तो यह हमारी पट्टी लगese है नीचे की तरफ रखेंगे Kennet міकारे हैं अभी हम दूसरी पट्टी लगाएंगे तो यह जो एक्स्ट्रा है उपर से इसको कट कर लेंगे अभी हम दूसरी पट्टी लगाएंगे तो उसको पहले हम रेडी करेंगे तो पहले हम वह वाली पट्टी लेंगे जिसमें हमने यह बक्रम अटैच किया तो यह इस तरह का कॉर्णर है वहां पर इस तरह से हम सिला निशान लगा लेंगे ताकि हम इसी लिस के उपर पोटली बटन लगा पाएंगे अब एक एक इंच का निशान लगाएंगे अब इनी निशानों के उपर हम यह पोटली बटन लगाएंगे यह मैंने कपड़े से ही बनाए है तो इस इसको बनाके रेडी कर लेंगे पूरे बोटली पटन हम सेम तरिके से ये टाच करेंगे कि इस तरह से ना पोटली बटन लगा लिए हम नीचे बाली पट्टी लिए दूसरी पट्टी लिए हमने इसने ले इसके लैंठ विर्द भी सेम ही रखी है और उसके उपर जो ये पकरम बाली पट्टी है इसको उल्टा करके रखेंगे और जिस साइड हमने वे पोटली बटन लगाएं हैं उस तरफ इस तरफ से सिलाई लगा लेंगे ये सिलाई हम बिल्कुल उसी सिलाई पे लगाएंगे जिससे हमने पोटली बटन अटेच किये तो इस तरह सिलाई लगाने के बाद अभी हम इसको इस तरह खोलेंगे पट्टियों को और दूसरी पट्टी के उपर हम प्रेस्टिच लगा लेंगे नीचे से कपड़ा कट कर लेंगे हम थोड़ा सा क्यूंकि हमारा वो नीचे की तरफ ही आएगा और अभी हम इसको इस तरह मोड़ेंगे तो यह कुछ इस तरह से आएगा यह उपर की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा है जो उसको बाहर की तरफ रखेंगे और इस तरह फोल्ड करेंगे पट्टी को यह जहां जहां हम सिलाई लगाएंगे वहां भी इस तरह से निशान लगा लेंगे पहले तो इतने तना कपड़ा हम कि सिलाई में लेते हुए निशान करेंगे इस तरह से जैसे ज़से अमने निशान लगाया है उसी निशान के उपर हम यह सिलाई करेंगे और यह उस कट तक ही करेंगे जहां जो हमने लगाया था अब इसको इस तरह खोलेंगे और पट्टी को इस तरह राइट साइड टर्न कर लेंगे इस पट्टी को हमने सीधी साइड से ही अटेज किया है मतलब पट्टी को नीचे की तरफ रखा और कुरते की सीडी साइट से इसको टैज कर दिया तो अभी इसको पलते हुए अभी हम बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा लेंगे यह हमारी प्लैंके बनके रेडियो हो जाएगी जिसको बटन पट्टी भी बोलते हैं तो जहां तक कट लगा था वहां तक सिलाई लगाने के बाद मैंने निकाल लिया है इसको जो नीचे वाले कपड़ा है उसको कट कर लेंगे जो नीचे वाली साइड का था अभी हम इस तरह यह दूसरी पट्टी को इसके इस तरह ब्रावर रखेंगे अच्छे से इसको बलाप करके जो हमारी बटन बाले पट्टी थी उसको इस तरह इसके नीचे ब्रावर और जो हमने यह आट इंच का निशान लगा या था जहां स हमारा कट लगा था वहीं से ही हम यह सिलाई को इस तरह लोग करते हुए दूसरी साइड से किनारे से लगाते हुए नीचे हम इस तरह से शेप देते हुए जिस शेप में मैंने यह बकरम कट की थी उसी शेप में सिलाई करते हुए हम सिलाई को को इस तरह से यहां तक लगा लेंगे और यहां से सिलाई को लोग करते हुए फिर हम निकाल लेंगे सिलाई के तो इस तरह से नीचे की तरफ और hooks और loops भी लगा सकते हो चाहिए तो बटन भी लगा सकते हूं तो अभी हम बैक बाला पला लेंगे उसका नेक कड लिया हमने अल्रेडी ही विसके शॉल्डर भी हम अटैच कर लेंगे शॉल्डर की सिलाई हम डबल लगाएंगे इस तरह से अभी हम इसके लिए बैन कोलर रेडी करेंगे तो सबसे पहले हम इसको डबल कोल करते हुए रखेंगे और इसका मेजर करेंगे नेक को कि यह राउंड में कितना हुआ तो यह हो रहा है सबा साथ इंच तो अभी हम यह बुखरम पीश ले लेंगे इसको मैंने सोला लिया है और उसको double करके रख लिया है तो double करने के बार यह 8 इंच आया बहाँ हम धाई इंच का निशान लगा लेंगे सबस्पार दो इंच का और यहां से इस तरह से round कर लेंगे विश्ची जो चुडाई है वह 3 इंच है और यहां जो हमने निशान लगाया इसी से को मेजर करते हुए सवा साथ इंच पर निशान लगाएंगे और एक इंच का निशान हम यहां लगाएंगे और यहां से राउंड करते हुए अब पूरे में हम इसी शेप में एक एक इंच का निशान लगाते हुए इस तरह से निशानो को आपस में मिला लेंगे तो जो यह निशान लगाए है मैंने फोल्डिंग साइड से लगाए है जो बगरम की फोल्डिंग साइड है और इस तरह से हमने यह कट कर लिए अभी इस तरह से इसको ओपन कर लेंगे तो इस तरह से हमारी बैन कट के रेडी है अभी हम इसको की उठीपिले के ऊपर पेस्ट करेंगे खेस्ट की हिल्प से है कि इस तरह से कपड़े को रखेंगे उल्टी साइट से और की नेस कि 걸या कि हम इसको पेस्ट कर लेंगे प्रेस की हेल्प से तो पेस्ट करने के बाद मैंने दोनों दर फाफा फिंच कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्टा कपड़े की कटिंग कर ली है अब नीचे की तरफ हम यह प्लेन वाल फाब्रिक लगाएंगे तो यहां से स्टिच करना शुरू करेंगे हम बक्रम के साथ साथ हलका सा बक्रम के उपर उपर लगाएंगे हम क्योंकि हम उपर की तरफ पाइटिंग निकालेंगे तो हलका सा बिल्कुल एक एक पॉइंट बक्रम के उपर लगाते हुए हम सिलाई को कंप्लेट कर लेंगे इस तरह से एक कॉर्णर से दूसरे कॉर्णर तक और अभी हमने यह क्रेंचे से फोल्ड नहीं किया है तो इसको भी हम पहले फोल्ड कर ले यह वाला कपड़ी आप पहले ही फोल्ड करके लगायेगा इंसलाई कि है यहां एक्स्टर कड़ करने के बदाल के नोचिस लगा लिए हैं और उसके बाद यहां से बाहर की तरफ एक्सटा है इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक कच्छी सिलाई लगा लेंगे यह बाद में हमें इस लाई निकालनी पड़ेगी जब हम बगर्म को अटाइच करेंगे तब हम इस लाई को निकाल लेंगे तो यह देखिए इस तरह से कि हम यहां इसके उपर इस तरह से सिलाई लगा के सिलाई को लॉक कर लेंगे दोनों साइड़ों से अभी हम इस तरह से इसको राइट साइड टरन कर लेंगे को लग हुए और अच्छी से प्रेस कर लेंगे तो प्रेस करने के बाद हम इसका इस तरह से सैंटर कर लेंगे और न करेंगी और हम इस तरह निशान लगा लेंगे जितना जितना कप्ड़ा सिलाई में लेंगे उसके बाद हम इस तरह में हाथ कर लेंगे जैसे एक साइड से इतल चैश्ट के सबसे ही तुसरी साइड भी हम में इसको कि दोनों साइड से टैच करने के बाद अभी हम इसको इस तरह शोल्डर जो हमारी तीरे वाली सिलाई है वहां से राइड साइड से टैच करना शुरू करेंगे और पूरे राउंड में उपर की तरफ से सिलाई करते हुए अब इस सिलाई को हम यहां तक लगा लेंगे जो हमने यहां तीरे से स्टार्ट की थी एस लाई तो यहां तक हम इसको स्टेच कर लेंगे तो अभी हमारी कॉलर भी लगके रेडी है अब एक साइड की फिटिंग हमने कर ली है उसको पहले इस तरह सीधी साइड से एक एक पैर का मारजन रखते हुए हमने स्टिच किया और उसके बाद यह उसे लाइक गुम होगी तो हमने हाफ हलका हलका मारजन दबाते हुए इसकी फिटिंग भी कर लिए लेफ्ट वाली साइड से और राइट वाली साइड में हम पॉकिट लगाएंगे तो यह हमारी पॉकिट वाले निशान है तो पहले हम उतना ऊपर की तरफ से कि यहां तक स्टिच करेंगे यहां से हम सिलाई को लोग करते हुए फिर से स्टिच कर लेंगे और फिर यह जो नीचे हमने गैप छोड़ा था एक इंच का हीप से उपर की तरफ को हीप के निशान से उपर की तरफ से उसको भी इस तरह सिर्टिश करके लॉग कर लेंगे अब जो हमारे यह बीच में ओपन बचा इसमें हम पॉकिट लगाएंगे तो यह हमारी पॉकिट है कि इस तरह से और हाफ आफ इंच तक अपड़ा रहने देंगे उपर बिना से लाइके ही उसको हम जब स्टिच करेंगे तब कुर्ते से स्टिच करेंगे तब कि उसमें बताएंगे हम आपको उसको कैसे रखना है फिर वहां से अभी कुर्ते को इस तरह ओपन करने के बाद जो हमने यह ओपन चोड़ा था पांच इंच का गैप इसको इस तरह फोल्ड करके डबल फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे हम दोनों साइड़ों से आगे से भी और पिछे से भी इस तरह से यहां पर लॉक करने के बाद हम इस तागे को काट लेंगे अभी हमें इस पर पॉकिट लगाएंगे तो पॉकिट हमारी रेडी है इसको इस तरह रखेंगे जो हमारी यह थैली है इसको इस तरह हम रखेंगे सेंटर कर लिया है हमने ठैली का भी तो यह बला निशान और यह सेंटर आपस में मिलाएंगे और इस तरह जो हमने हाफ-ाफ इंच शोड़ा था नीचे की तरफ उसको अब हम दबाते हुए उसके उपर से लाई लगाएंगे इस तरह से और अब ही जो हमारे यह उपर का हिससा इसको इस तरह खोलेंगे हम और इस तरह फोल्ड करते हुए स्टिच लगाएंगे इस तरह से इस तरह से शेप हमने कट की थी उसी तरह की शेप में फोल्ड करते हुए यह यह जो कौन है पॉकेट की यह हमारी सिलाई और कौन आपस में इस तरह सेंटर में आनी चाहिए इस तरह से ये कौन हमारी सिलाई कौन और सिलाई आपस में मिलने चाहिए इस तरह से फोल्ड कर लेंगे जो दोनों साइडों से अब हम इसको यहां के दूसरी साइड आके इस तरह लोग करने के बाद सिलाई को निकाल लेंगे तो इस तरह से हमारी पॉकिट अटैच हो गी है यह देखिए आप चाहों तो दूनों साइब भी स्की पॉकेट लगा सकते हूँ मैं ने तो सिर्फ एक साइड ही लगाई है इसकी पॉकेट अभी इसके बाद हम इसको निचे चारों साइट से फोल्ड करेंगे और इसकी बाजू भी अटैच करेंगे तो यह फूल बाजू वाला है तो फूल बाजू भी मैंने आपको बोला था कि सेहीं तरीके से ही कट होगी तो सबसे पहले जितना हमने फोल्डिंग के लिए एक्स्रा रखा था उसको सबसे पहले फोल्ड कर लेंगे सेम तरीके से दूसरे को भी फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद सीधी साइड से ही इसको इस तरह एक पैंक की सिलाही लगाएंगे तो इस दिलाई को भी हम गुम करने वाले हैं तो अभी स्कूल डिसाइट टान करेंगे इस तरह से अभी जो हम निशान लगाएंगे वो मेजर करके लगाएंगे फोर इंच मोरी का निशान और उपर की तरफ हम आर्म होल नापेंगे उसका कितना हुआ इस तरह से तो यह हो रहा है पौने साथ तो यहां पे भी हम इस तरह पौने साथ पे निशान लगा लेंगे और अब इन दोनों निशानों को मिलाके इस तरह इसके उपर सिलाई लगा लेंगे तो सेम तरिके से स्लीव को अंदर डालके पूरा राउंड में हम स्टिच कर लेंगे इसका ही मैंने नीचे से भी फोल्ड कर लिया है घेरे भी चाट भी फोल्ड करने के बाद हमारे कुरुता कुछ इस तरह देख रहा है और आपस आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा में नहीं आइडियास के साथ अब तक के लिए धन्यवाद